नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका StudyIQ में। आज हम लोग बात करने वाले हैं climate change के ऊपर। हम लोग देखने वाले हैं कि climate change का butterflies और मॉथ्स के ऊपर क्या परिणाम हो रहा है। हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे butterflies और मॉथ्स जो है, मॉथ्स यानी जो केटरपिलर से छोटे-छोटे से इंसेक्ट बनते हैं, they also look very similar to butterfly but छोटे होते हैं उनसे। तो वो लोगों का जो हैबिटेट है, उनका घर जो है, वो हायर altitude पे शिफ्ट हो रहा है। हम लोग इस वीडियो में देखेंगे क्या एग्जैक्टली ये स्टडी है, इस स्टडी ने क्या कहा है और इस स्टडी से हमको क्या सीख मिलती है as human species, as human race, what can we learn from this study. So let us begin our discussion. बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, बट बिफोर दैट मैं हूं आपका होस्ट राहुल सायगांवकर। अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो you can follow me on the ID Rahul Sai triple two. मेरा इंस्टाग्राम आईडी, टेलीग्राम चैनल और मेरा फेसबुक इसी आईडी से है। You can contact me anywhere. उसके अलावा StudyIQ आपके लाया है comprehensive Prelims का mains program for UPSC 2021। For more information download the app. तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से, climate change की वजह से टेम्परेचर्स राइज हो रहे हैं, ग्लेशियर्स मेल्ट हो रहे हैं, जिसकी वजह से butterflies और मॉथ्स, उनका जो घर है, उनका जो हैबिटेट है, वो शिफ्ट हो रहा है एट हायर altitudes, क्योंकि नीचे गर्मी बढ़ रही है तो वो धीरे-धीरे ऊपर जा रहे हैं। तो एक स्टडी ने ये कहा है, आप देख सकते हो यहाँ पे कि climate change is forcing butterflies and moths to adopt, but many species they might not adopt and they might become extinct. तो चलिए पहले देखते हैं स्टडी एग्जैक्टली है क्या। एक सर्वे है या एक स्टडी है जिसको फंड किया है ministry of environment forest and climate change ने और उसको कंडक्ट किया है जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने, जहां पे उन्होंने 49 मॉथ्स और 17 butterfly स्पीशीज को स्टडी किया है। उन्होंने ये देखा है कि butterflies और ये मॉथ स्पीशीज जो है वो ऑन एन एवरेज कम से कम 1000 मीटर यानी कि 1 किलोमीटर ऊपर अपना घर बना रहे हैं, जहां पे उनका ओरिजिनली घर था हिस्टोरिकली, उससे ऊपर जाके वो अभी बसे हुए हैं। 1 किलोमीटर मतलब 1000 meters they have reached higher, meaning the temperatures below are increasing continuously. ये स्टडी कंडक्ट की थी पिछले 4 साल के दौरान, जहां पे कम से कम 1300 स्पीशीज ऑफ मॉथ और 484 butterfly स्पीशीज को स्टडी किया गया था। कहां पे? In northern states, the Himalayan states, Jammu and Kashmir, Himachal Pradesh, Uttarakhand, Sikkim, northern Bengal और अरुणाचल प्रदेश में इन सारे butterflies और मॉथ्स की स्टडी की गई थी। इस स्टडी में यह भी पता चला कि 80 नई स्पीशीज भी है।
मॉथ्स और butterflies की इसको इन्होंने फाइंड किया। तो चलिए देखते हैं थोड़ा सा व्यापक रूप में इस रिपोर्ट में या इस सर्वे में क्या लिखा गया है। इस सर्वे में जैसे कि मैंने आपको बताया गया ऑन एन एवरेज 1000 से 2000 मीटर इनका घर ऊपर हो गया। यहाँ पे बात की गई है मॉथ स्पीशीज की। इन मॉथ्स का आपको पिक्चर दिखाया गया। यहाँ पे तीन तरह के मॉथ्स हैं, ट्रैकिया ऑरिप्लेना, एक और है सैटर्निडे जिसका पिक्चर आपको दिखाया गया, और there is one more moth called as fasciata. इन तीनों के घर ऑन एन एवरेज अप्रोक्सीमेटली 2000 मीटर्स का डिफरेंस आया है, 2800 मीटर्स, 2684 मीटर्स एंड 2280 मीटर्स रेस्पेक्टिवली। तीनों की घर कम से कम 2000 मीटर ऊपर चले गए। इसके अलावा इस स्टडी में यह भी लिखा गया है दो तरह के butterfly है, एक कॉमन मैप butterfly है ये और एक टेललेस बुश ब्लू butterfly है, जिनका हैबिटेट कम से कम 1000 मीटर ऊपर चला गया। इनको उत्तराखंड में स्टडी किया गया था एस्कॉट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में। इनका घर पहले हिस्टोरिकली मिलता था 2500 मीटर हाइट पे, लेकिन अभी ये शिफ्ट हो चुके हैं 3500 मीटर्स पे। क्यों? Because of global warming, because of climate change. जितनी गर्मी बढ़ रही है वो और ठंडे इलाकों में जा रहे हैं ऊपर। इन सब के अलावा एक और भी butterfly की बात की है, इंडियन रेड एडमिरल butterfly, जो इस तरह की दिखती है, जो लद्दाख में मिलती है। उसका घर पहले हमको मिलता था 3900 मीटर्स में, एक हाइट पे मिलता था हिमालयस में, लेकिन अभी जाकर वो मिलता है 4853 मीटर्स पे। अप्रोक्सीमेटली 950 मीटर्स इसकी हाइट ज्यादा हो चुकी है, मतलब अभी ये 950 मीटर्स और ऊंचा मिल रहा है हमको, नीचे से इसका घर खत्म हो चुका है। इन सारे मॉथ्स और butterflies के अलावा जो सिल्क वर्म होता है, जो मलबरी सिल्क वर्म होता है, उसका जो मॉथ है जो मिलता है हमको हायर altitudes पे, वो भी और हाइट पे चला गया है। इसके अलावा जो एक और टाइगर मॉथ है वो भी हायर altitude पे चला गया है। टिपिकली ये पहले हमको 2000 मीटर पे मिलते थे हिमालयास में, लेकिन अभी जाकर वो 350 मीटर पे मिल रहे हैं हमको उस altitude पे। तो इन सब चीजों से, इन सब एग्जाम्पल्स से हम लोगों ने सीखा क्या, क्यों ये स्टडी हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। इस सबसे हमें यह पता चल रहा है कि climate change हो रहा है। और जब मैं butterflies की बात करूं, butterflies are like Goldilocks. No, Goldilocks का मतलब यह है कि गोल्डीलॉक एक मध्यम पाथ पे रहता है। Goldilocks the term, it is neither extreme neither less. तो गोल्डीलॉक जोन आपने सुना होगा। गोल्डीलॉक जोन मतलब कुछ प्लैनेट मिलते हैं जो गोल्डीलॉक जोन में होते हैं, जहां पे लाइफ हैबिटेबल हो सकती है। या फिर आप गोल्डीलॉक को नॉर्मली गोल्डीलॉक इकोनॉमी से भी सुना होगा आपने। गोल्डीलॉक इकोनॉमी मतलब वो उस तरह की इकोनॉमी होती है ना, वो इस तरफ चली जाएगी, अगर इस तरफ जाएगी तब भी वो नहीं सर्वाइव कर पाएगी, अगर नीचे जाएगी तब भी वो सर्वाइव नहीं कर पाएगी। तो गोल्डीलॉक इकोनॉमी के साथ भी यूज किया जाता है। तो butterflies are like Goldilocks, they do not like too cold, they do not like too hot. So what is happening right now, since they are very very sensitive, वो हमें दर्शा रही है, वो हमें सिखा रही है, वो हमें एक इंडिकेट कर रही है क्या हो रहा है बदलाव climate change की वजह से। climate change की वजह से हम लोगों ने बहुत बार देखा है कि जो कनाडा में बेयर मिलते हैं, बेयर भालू, वो ऊपर ऊपर शिफ्ट हो रहे हैं in terms of higher latitudes. तो अगर मैं देखूं कि ये है अर्थ और ये है इक्वेटर, तो हम लोग देख रहे हैं कि climate change की वजह से migration हो रहा है ऊपर और नीचे की तरफ, मतलब पोल्स की तरफ। आप यहाँ पे बहुत सारे रिपोर्ट देख सकते हो कि climate change is actually altering the migration pattern. People are migrating towards more colder areas. There is a clear cut observed northward migration of even agroclimatic zones. National Geographic की आप ये रिपोर्ट पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि half the species are actually moving towards the higher latitudes, मतलब ठंड की तरफ वो जा रहे हैं क्योंकि वो खुद को सर्वाइव करना चाहते हैं। तो इन सबसे हमें क्या सीख मिलती है कि climate change की वजह से खतरा हो रहा है, गर्मी बढ़ रही है, तो आगे चल के हम लोग ये अंदेशा लगा सकते हैं कि हम भी हायर लैटिट्यूड्स पे जाएंगे, क्योंकि we are the ones who stay within the tropic zones. अगर गर्मी बहुत ज्यादा बढ़ेगी तो we have to move towards the polar regions as well. That is the conjecture anyway. तो लेकिन इस सबसे हमें एक सीख मिलती है कि ग्लोबल वार्मिंग, climate change का हमें कुछ करना चाहिए, क्योंकि कोई एक स्पीशीज भी अगर एक्सटिंक्ट होता है, इसका मतलब है हम बढ़ रहे हैं हमारी एक्सटिंक्शन की तरफ। So we need to do something about the climate change and global warming so that we survive. That is it from my side on today's part of discussion. Rahul here, I am signing off. Thank you very much. Jai Hind.